अलो एवरीवन नमस्कार श्वागत है आपका परिक्षा प्लस चैनल पर हमारे दोस्तों आज हम सुरुवात कर रहे हैं फिर से UPSS से ही जूनियर असिस्टेंट एक्जाम को ले करके जो 800 प्रशनों की स्रिंखला है आज इसमें हम डिसकस करेंगे फिर से आपसे टॉप सादा important हो और अच्छे-च्छे questions हैं यानि अगर आप इतनी देर हमारे साथ बने रहते हैं तो आप यह समदले कि आप अपनी हिंदी का एक अच्छा खासा portion revise कर रहे हैं देर ना करते विए सुरुवात करते हैं एक बार फिर से और मैं आपसे फिर से पताना चाह रहा हूं कि टीम पर इच्छा प्लस आपके लिए रोज आना लगभग 800 प्रशनों की यह सिंखला जो लेकर उतरी है इसमें पूरे के पूरे आपके हिंदी से संबंधित सारे प्रशने UPSS-C के नए patent पर आधारी complete होंगे तो एक बार देर ना करते विए आप लोग चैनल को जरूर सब् करेंगे तो वहां मिल जाएगा इसको जरूर जोइन कर लें डेली अपडेट्स के बारे में ग्रूप पर डाला जाता है अनि तमाम जानकरियां ग्रूप पर दी जाती है उसके साथ ही साथ जितने भी यह PDF आपके हैं जो भी यह PDF होते हैं हर दिन के यह हमारे टेलीग्राम च साथ सेर करिए क्योंकि अब हम डेली बेसिस पर आपके 24 दिसंबर तक लगातार कुछ ऐसा फोकस करेंगी कि आपका पूरा का पूरा हर दिन हमारे साथ कुछ important questions को ले कर भी ते अलग-अलग subject को ले करके हम उतर रहे हैं UP SSC junior assistant को ले करके तब तक के लिए बहुत जरूरी है क कि आप YouTube की हर एक notification आमारा पाएं लाइब वीडियोज बहुत जल्दी स्टार्ट हो रहे हैं हम बहुत जल्दी हील आपसे लाइब जुडने वाले हैं जिससे कि उस session के दौरान आपके कोई अन्य सवाल होते हैं वो हमसे पूछ सके इसलिए bell icon जरूर दबा ले और हमारे चैन चीजे जनकरिया मिलती रहेंगी देर ना करते हुए चलिए सुरुवात करते हैं आज की प्रशनों की महतपूर सिंखला से सबसे पहला question number एक है आपके शामने है और इस question का जबाब आपको देना है आप कोसिस करें कि जल्द से जल्द कल्म टाइम में ही आप जबाब दे सके वो आपके लिए भी बेहतर होगा और आपका revision वेशिस भी उसके साथ ही साथ मैं आपको कुछ और information दे रहा हूँ पहले question पढ़ते हैं question आपका कह रहा है पहला number जिन वर्डों के उचारण में मुक्ष से कम स्वास निकलती है उन्हें क्या कहते हैं बिगलब आपके सामने है A. महाप्राण विंजन B. अल्प्राण विंजन C. दे रखा है प्राण विंजन और D. दे रखा है उप्रोक्त में से कोई नहीं 10 सेकंड का मैं आपको मोका दे रहा हूँ चलिए जल्दी से सोचिए और जबाब बताईए comment करते रहें जहां पर भी बैठें copy pin लेकर बैठें वहां लिखते रहें अंध में जब आपके PDF डाली जाएगी तो आप comment करें कितने आपके सही हो रहें कितने गलत हो रहें क्या improvement चाहिए यह सारी चाहिए इसका जब आप comment करते रहें बोलते रहें जहां पर हैं आप वहीं यह बोलते रहें चलिए और इसमें जिन लोगों ने अगर मैं संख्या की बात करूँ तो इनकी संख्या 20 है यानि 20 टोटल होते हैं आपके अलप्रांट बिंजन 20 में अगर हम देखें तो आप जो आपका वर्ग होता है जैसे कावर्ग से सुरू हुआ ठीक है और आप पावर्ग तक जाएंगे तो 5 गुड़े 5 की यह matrix बनती है तो यह असपर्स बिंजन कहलाते हैं कावर्ग से लेकर पावर्ग आप जाएंगे तो इसमें हर वर्ग का पहला उसके साथ ही साथ तीसरा और पांचवा जो वर्ड होता है यह सारे बिंजन आपके अलप्रांट बिंजन होते हैं साथ ही साथ अंतास्त बिंजन जो चार होते ह या, रा, ला, और वा, ये चारों भी आपके क्या होते हैं, ये अलप्रांट बेंजन के अंतरगत ही आते हैं, और इसके साथ एक आगत बेंजनों में जो आपका रा होता है, ये भी आपके किसके अंतरगत आता है, अलप्रांट बेंजन के अंतरगत आता है, तो कुल मिलाकर इ टेस्ट मिल लाए हैं यह online हमारे platform पर होती है आप चाहें बाद में इसका solution आपको PDF के form में अच्छे से offline भी दे दिये जाएगा साथ ही साथ इसमें जो reasoning sessions है अनी sessions है उनकी वीडियो व्याख्या भी दी गई है तो कोई भी दिक्कत होती है वहाँ वीडियो से आप समझ सकते हैं एक आपको जो है demo test के तोर पर मिल जाएगा और साथ ही साथ सबसे ज़रूरी चीज़े आपके junior assistant से focus हम आपको कुछ notes प्रोवाइट कर रहे हैं जो आपके exam के लिए बहुत important है और यह सब कुछ आप जो है इस number पर call करके पूछ सकते हैं इसमें कैसे आपको entry लेना है इस number प प्रोवाण क्या कहलाते हैं चलिए इनके अगर हम options देखें पहला option आपका कहला रहा है option A देखिए option यह बोल ला है ओस्ट B आपसे बोल ला है कंठ तालब भी और C बोल ला है आपका कंठ ओस्ट और D बोल ला है कंठ चलिए इसका जवाब फटा-फट बोलते रही है जहां पर हैं आप मन में बोले है या कमेंट करते रही है इन चरों में से ही इसका क्या जवाब होगा उच्चारण से संबंदित प्रश्ण है बिल्गुल सही जिनों ने option C चुना है वो एकदम सही है वो एकदम सही है क्योंकि wordmala से मैं बार-बार कह रहा हूं कि UTSC में wordmala से चू क्वलीट कर देगी यानि पार क्वेश्ण से ऊपर भी पूछेगा वो सब कुछ उसमें समाहित है तीसरे प्रश्ण पर बढ़ते हैं वरतनी या सुद्ध वरतनी से सवाल है सुद्ध वरतनी वाला सब्द कौन सा है पहला option दे रखा है शुशप्ती दूसरा है शुशप्ती तीसरा है शुशुप्ती और चौथा है शुशप्ती इन चारों में से चुनिए कौन सा है सुद्ध वरतनी कमिल करते रहें या जहां पर बैटे हैं वहीं बोलते रहें लिखते रहें कुछ भी इन चारों में से कौन सा सही है जल्दी बोलिए तीसरा है नमबर प्रश्ण है तीसरे की सुधवरतनी है आपकिसी जिन लोगोंने विकल्ब सी चुना है वो बिल्कुल सही है क्योंकि इसमें मूर्धन इशा आता है पहले सरलसा होता है ठीक है साधारण उसके बाद मूर्धन इशा होता है और दोनों पर आपको छोटा उ की मत्रा लगी होती है अंत में तो आपका ताह होता ही होता है तो यह ध्यान रखना है बीच में मूर्धन इशा आता है जिसको आप क्या बोलते हैं सटकोड का साधा चौथा प्रशन आपके सामने है चौथे प्रशन में आपसे सवाल पूछ रहा है कि दयानंद में प्रयुक्त संदी का नाम क्या है ठीक है प कमेंट करके जरूर बोलते रहिए कि हाँ इस प्रश्ट का ये जबाब सही है स्रिंकला कैसी चल लगी है चलिए दयानन्द के बारे में अगर हम बात करें तो दयानन्द में समाद अगर संदी की बात करें तो सबसे पहले ये स्वरसंदी की अंतरगत आएगा अब मैं आपसे स्वरसंदी की अंतरगत पूछू कि ये कौन सा भेद है तो ये दिर्ग संदी का भेद है क्योंकि दयानन्द का जब आप संदी बिछेत करेंगे तो दया धन आनन्द बनेगा ठीक है दया धन आनन्द बनेगा यानि यहाँ पर पहले जो सब्द है इसका अंतिमवाड छुटा है और दूसरे सब्द का प्रथमवाड आपका बड़ा है आ और बड़ा का मेल हो रहा है तो जहाँ पर आपका लगू उसी समान सस्वरण के साथ दीर्ग से अगर मेल करता है तो वहाँ दीर्ग की मात्रा आती है इसलिए दया धन आनन्द दयानन्द बनेगा अगले प्रशन पर बढ़ते हैं जो आपके सामने है पाचवा नमबर प्रशन पाचवा नमबर प्रशन में पुछा है सदयो में प्रवक्त संदी का नाम बताईए बहुत बढ़िया प्रशन है पहला स्वर संदी दूसरा कह रहा है विशर तीसरा कह रहा है देर्ग संदी चोथा कह रहा है बेंजन संदी इन चारों में से आपको जबाब बताना है कि कौन से जबाब इसका सही है चलिए फटाक से आंसर बोलते रहे है फटाफट जबाब देते रहे है पाचवा का जिनोंने जबाब स्वर संदी यहाँ पर चुना है वो बिल्कुल सही है क्योंकि यह स्वर संदी का उधारण है सदयो का अगर मैं संदी विछेत को करूँ तो सदाधन एयो इसका बंता है और यह भी मैं आपसे पूछऊ कि यह किस संदी का उधारण है तो सवर संदी के अंतरगत यह ब्रिधसंदी का उधारण है चलिए प्रश्न छटे पर बरते हैं दूसरी चीज़ दोस्तो चैनल नई सस्क्राइब किया है तो जरूर सस्क्राइब कर ले और साथी साथ बेल आइकन जो वहाँ होती है उसको पोस कर ले क्योंकि लाइब वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें साथी टेलिग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए वहाँ पर आपको वीडियो जो और उनकी पीडियो मिलती रहेंगी चलिए आगे बढ़ते हैं छटे नमबर प्रशन पर आपके सामने है छटा नमबर प्रशन इत्यादी का सही संद्विछेद क्या होगा इत्यादी का सही संद्विछेद क्या होगा विकलब आपके सामने है ए इत्यधन याब बी इत्यधन आदी सी इत्यधन यदी चोथा कहरा है कि इन में से कोई नहीं चलिए फटाक से जब आप इसका comment करें बोलते रहें जो भी कर रहें इत्यादी का सही संद्विछेद जिनोंने विकल बी चुना है वो बिल्कुल सही है इत्यादी का अगर मैं संद्विछेद करूँ तो इतीधन आदी होता है एतिधरन आज जब आप करेंगे तो इस से बनता है इत्यादी क्योंकि यहाँ पर ए का मेल आ से हो रहा है, बड़ा आ से हो रहा है और यह किस संदी के अंतरगत है अगर मैं संदी आप से पूछ हूँ, कमेंट कर यह फट से किस संदी का उढ़ारण है इत्यारी जो है आपका ये याड़े चीज का फार्मूला आप याद रखिए चलिए अगले प्रशन की और बरते हैं प्रशन नंबर साथ आपके सामने दिख रहा है अनुनाशिक का संबंद किस से होता है पहला बोल ला है कि अवल मू से दूसरा बोल ला है कि अनुनाशिक और अनुश्वार में वो अंतर नहीं समझ पाते हैं जिसकी वज़े से ये आसान सा प्रशन वहां गलत करके चले आते हैं और अगर सेलेक्शन लेना है तो आपको उन प्रशनों को बिल्कुल नहीं गलत करना है जो आपके लिए बहुत जरूरी है चले इसका जबाब कमेंट करिए फटाक से बोलते रही है देखे अनुनाशिक का संबंध होता है नाक और मुह से वैवर्ड जिनका उच्छारन करते समय है वाईउ नाक और मुह दोनों से निकलती है वो अनुनाशिक कर लाते है दूसरी चीज अनुनाशिक को दिखाने के लिए चंदरबिंदु का इस्तेमाल किया जाता है ठीक है चांदबिंदी जो लगी होती है वाड़ों के उपर ये अनुनाशिक का संगेत होती है समझ गए है चली आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन की और अगला प्रशन आपके सामने है प्रशन नमबर आठ चतुर्भुज सब्द में कौन सा समास है चतुर्भुज सब्द में कौन सा समास है ये आपको बताना है बिकल्भ है ए बहुबरी बी कहरा है तत्पुरुस सी कहरा है अवेवी भाव दी कहरा है दिगू चारू मेंसे जब आप कमेंट करिए, बोलते रहिए, लिखते रहिए, कौन सा जब आप इसमें सही है, बताएं, चतुर भुज, ये सब्द बहुत ज़्यादा important है, बार बार ये repeat हो रहा है, लगातार इधर, ठीक है, चलिए जिनोंने बिकल्प ए चुन लिया है, वो समास की ये परिवाशा है, लेकिन चतुर भुज का आर्थ होता है, चार हैं भुजाए जिसकी, यानि भगमान विश्नु को चतुर भुज बोला जाता है, तो यहाँ पर ये बिसेस हो गया, ठीक है, चतुर भुज का आर्थ, भगमान विश्नु के लिए हो गया, इसलिए य तो जिन्होंने विकल्ब देखते हैं, इन चारों में से आपको चूच करना है, चलिए, कमेंट करिए, जो लोग जानने हैं, जो नहीं जानने हैं, वो भी कमेंट करते रहें, बताते रहें, कि मैं जबाब दूँगा, वो तो आपका सही हुई हो जाएगा, और दिमाग में बै तो जिन्होंने विकल्ब दी चुना है, वो बिल्कुल सही है, वानी ऐसा कोई प्रत्य नहीं है, तद्धित प्रत्य का भेद, जो इस्तरी जाती बनाने के लिए, बाकी आ है, ठीक है, आनी है, ई है, लेकिन कहीं पर भी वानी आपको प्रत्य के तोर पर नहीं मिलेगा, अग चलिए जवाब कमेंट कर ये फटाक से, जवाब देते रहें इसका साथी साथ, बोलते रहें, अनी भी चीजे जो आपको पूछना है, वो कमेंट के मादिम से बोलते रहें, जल्दी लाइब हम मिलेंगे, वहाँ पर आप अपनी और समस्याओं को अच्छे से बादा सकते है ताकि मैं लाइब में ही आपके उन क्वेशन्स को क्लियर करता चलूँ, चलिए दसवे नंबर प्रश्ट का जिनों ने जवाब C दिया है मान प्रते, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि यहीं उत्तर आपका सही है, वो दिमान में मान प्रते है, ठीक है, अगले प्रश्ट की और परते हैं, अगला प्रश्ट आपके सामने है, दुर दिन में उफशर्ग कौन सा है, दुर दिन जो सब्द है, इसमें उफशर्ग बताएं, विकल्ब आपके इस प्रकार है, विकल्ब एक कहरा है दूर, दूर, बी कहरा है दूर, सी कहरा है आ, और चोथा कहरा है उ, ठीक है, दो प्रशन उप्षर्ग से दो प्रशन प्रत्य से होंगे जरूर चलिए इसका जवाब देखते हैं इसका जवाब आपका होगा बी जिन्होंने दुर चुना है दुर और दुस दो आपके उप्षर्ग होते हैं तो जिन्होंने दुर चुना है वो बिल्कुल सही है क्योंकि इसका जबाब दूर ही है दूर दिन में दूर प्रत्य है अगली बात फिर से मैं बोल ला हूँ कि यूटूब चैनल पर जो लोग अभी इस वीडियो को देख रहे हैं जरूर सस्क्राइब करें जल्दी लाइब ग्लासेज हर एक सेशन की आपको अलग अलग 50 प्रेशन की या जितने इंप्वाटेंट प्रस्ण बन रहे हैं उनकी स्टार्ट होंगी तो उस लाइब सेशन की आपको पहले सी ही सूचना मिल जाए इसके लिए जरूर चैनल सस्क्राइब करें टेलिग्राम चैनल से भी जुड़ जाएं अगले प्रस्ण की और बढ़ते हैं प्रस्ण नंबर 12 आपके स्क्रीन पर है बारह नंबर कहा है नी उफषर्ग नहीं है किन 4 सब्द दिये चारों में ढूंडना है विकल देखते हैं A कहराई निरोद, P कहराई नियाई, C कहराई नेस और D कहराई नियरस चलिए जबाब इनका कमेंट करिए कि किसमें नी उफशर्ग आपका नहीं है कौन सा ऐसा इसमें सब्द है जिनमें नी उफशर्ग सामिल नहीं है चलिए जो लोग विकल्ब D दे रहें वो बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पर विकल्ब D में आप सब्द देखकर ही ढूंड सकते हैं क्योंकि आप यहाँ पर बड़ी की मात्ता लगी है ठीक है और रस एक अपने आप में पूर्ण अर्थ देने वाला सब्द है तो यहाँ से अगर थोड़ा सा दिमाग लगाए प्याकरण में ना जाएं तब भी आप इसका विकल्ब निकाल सकते बाकी निरोध में नीप्रत्य है नियाय में नीधन आई करेंगे तब नियाय वनेगा ठीक है यहाँ शंदी के अंतरगत नेस्त भी वही है नीधन अस्त कर अधार पर कोख सब्द किस प्रकार का सब्द है ठीक है उत्पतिया स्रोत के अधार पर कोख सब्द किस प्रकार का सब्द है यह चुन्ना है बेकल्ब आपके सामने इस प्रकार है ए ततसम बी तदभाव सी देशज डी बी थे विदेशज चलिए ऑप्शन फडाक से इसका ज मलव सही विकल के बारे बात करू तो इसका विकल भी सही है तदबो सब्द है अब जिनों ने जवाब दिया है उनसे मैं फिर से पूछना चाहता हूँ कोक सब्द का तत्सम सब्द क्या होगा कोक सब्द का तत्सम सब्द होता है कुक्शी ठीक है कुक्शी सब्द इसका तत्सम होता है कोक का चलिए अगले प्रशन की और बढ़ते हैं अगला प्रशन प्रशन संख्या 14 आपके स्क्रीन पर है 14 नमबर का राय नियून का विलोम क्या होगा 14 नमबर प्रशन जो है आपके सामने यह बोला है कि नियून का विलोम क्या होगा विकलब इस प्रकार आपके बिल्कुल सही जिनों ने जवाब यहां पर नियून के तौर पर अधिक का दिया है वो सही है विकल्प A इसका सही हो रग गया है चलिए अगले क्वेशन की और बरते हैं क्वेशन नमबर 15 आपके सामने इन चार अप्षन में से आपको सही विकल्प बताना है और प्रश्ट इस परगार है कि किसी वस्तु को प्राप्त करने ही तीब्र इच्छा चलिए फटक से बताइए तुरन कमेंट करिए इसका सही विकल जिन्होंने सी चुना है वो बिल्कुल सही है क्योंकि किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीब रिवच्छा अभिप्सा कहलाती है जी जीवच्छा के बारे में जीने की इच्छा जिग्यासा प्रशन पूछने की इच्छा कुछ अच्छित भी वहीं चीजे होती है ठीक है तो चलिए इस पर अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं अगला प्रशन 16 नंबर आपके सामने है 16 नंबर इस प्रकार प्रशन है जिस पर मुकदमा चला है यानेक सब्दों से लेकर एक सब्द है कम से कम चार प्रशन आपको मिलेंगे 60 में, ठीक है, 60 प्रशनों में 4 प्रशन यहां से होंगे कह रहा है जिस पर मुकदमा चला है विकल्प इस प्रकार है A कह रहा है वादी, B कह रहा है A कह रहा है अनाहूद, D कह रहा है A मानुसिक, इन चारों में से सही विकल्ब चुनिए और सही विकल्ब चुन के आप कमेंट करिए या जिस भी माध्यम से आप इस सीरीज को लेकर कोईश को लेकर चल ले हैं वो माध्यम आप जरूर दर्साते रहे 16 नंबर प्रोशन का जबाब जिन्होंने भी दिया है बिल्कुल सही है क्योंकि जिस पर मुकदमा चलता है उसको अभीयोग तो कहते है और मालो मुकदमा ना मैं यहाँ पर अभीयोग लिख दू तब बताईए अगर मैं यहाँ लिख दू जिस पर अभीयोग चल ला है तब इसका जवाब क्या होगा कमेंट करिए ये कमेंट करके आप बताईएगा इसका अगले जो है आपकी सीरीज में बताऊँगा जिस पर अभी जला है वो क्या कहलाएगा चलिए प्रश नंबर सत्तरा आपके सामने है इसक्रीन पर प्रश नंबर सत्तरा में फिलव के तोर पर है देखिए इसमें कहरा है आप से साधर फिर बीच में आपको गयव दे रखा है वहाँ पर कुछ फिल करना है आगे के वाकि में उसने लिखा है आप से साधर है कि आप हम जो ने विकल्प एचोन लिया है वो बिल्कुल सही हैं आप से शादर अनुरोध है कि आप हमारे आहां मोकियतित बनकर पधारें प्रश नमबर 18 एक बार फिर से आपके स्क्रीन के सामने हैं मैं फिर से बता दे रहा हूं दोस्तो जो आपकी टेसरीज अभी चल लगी है हमारे जो है टीम के द्वारा ये टेसरीज आपके लिए वेहत फाइदेमन्द होगी क्योंकि इसमें वो क्वेस्चन डाले गए हैं जो यूपी ट्रपलसी अभी 2019 पे सारे बेसिस पेपर के बेसिस चला रहा है और इसमें माटेरियल और अन्नी चीज़े जो दी जा रही है वो आप के लिए बहुत सटीक बैठेंगी ठीक है तो परिच्छा निकट है इसलिए टेसरीज का एक अपना एहम रोल होता है और साथ ही साथ इसमें दस टेस्ट की पीडियाफ वीडियो सलीशन अन्नी माटेरियल सब कुछ एक साथ मिल जा रहे हैं तो इसके लिए आप जरूर एक ब अब आपको तुरन दिमाग में आने लगा होगा क्योंकि ये प्रशन इससे पहले वीडियो की परिच्छा में पूछा भी गया है और थोड़ा ये प्रशन इंप्रशन इंप्वार्डेंट भी है चलिए प्रशन कह रहा है इसको देखते हैं सैतान की याद का अर्थ क्या है ठीक है सैतान की याद का अर्थ क्या है इस प्रशन के बारे में हमें बताना है चलिए सैतान की याद का अर्थ क्या है इसको मैं रब कर दे रहा हूं बिकल्प अगर देखें तो बिकल्प इस प्रकार है पहला बिकल्प कहे रहा है अत्यन्त धूर्थ बेक्ति दूसरा बिकल वस्तु और D कह रहा है अत्ने तलाब दायक वस्तु इन चारों मेंसे कौन सा इसका सही है इन चारों मेंसे कौन सा विकल्फ सही है जल्दी कमेंट करते रहें जिनों ने विकल्फ C चुना है वो बिल्कुल सही है बहुत लंबी वस्तु कि तुला सैतान की आज से की जाती है चल इन चारों में से आपको विकल्ब चुनना है जो सही है तो इन चारों में से अगर मैं बात करूँ तो वो नीश नंबर का आपका सही जवाब होगा C बड़ा काम करने को बोलते हैं कि तीर मारना अगली रचना से संबंदित प्रशन है प्रशन आपकी स्क्रीन के सामने है आसू किसकी रचना है A विकल्ब जैसंकर प्रशाद B कहरा सुमित्रा अनंदर पंथ C कहरा महादेवी वर्मा D कहरा माखानलाल चतुरवेदी रचना उसे संबंदित आप ये सबले कि कम से कम दो से तीन रचना है तो पूछी ही पूछी जानी है ठीक है साहीति से संबंदित सवाल होंगे तो बिल्कुल सही जिनोंने यहाँ पर जवाब दिया है ये विकल्ब, जैसंकर प्रशाद, ये बिलकुल सही है, जैसंकर प्रशाद की आसु ये रचना है, इसका अगर मैं बात करूँ थोड़ी सी इंफॉर्मेशन इस आसु के बारे में, ठीक है, तो आसु जो इन्यों ने लिखा था, ये है 1925 में इसका प्रथम संस्क्रन लांच हुआ था, और वो समय जो संस्था थी, उसका नाम था साहित सदन, उसने ही इसको जो है, सबसे पहले पुब्लिस करवाया था, तो ये चीजें आप एक्स्ट्रा जानकारी के तोर पर रख सकते हैं, प्रश नमबर 21 आपके सामने है, फिर से वहीं चीजें, कहानी कार कौन है, विकल्पे आपके सामने, इंसाल लखा, B कह रहा है, रामचन सुकल, C कह रहा है, ब्रिंदा लाल बर्मा, और D कह रहा है, दुसेंद कुमार, चलिए इसका सही आप्शन कमेंट करिए, जो लोग जानने हैं, वो भी, इसका सही विकल्प क्या होगा, रानी केत्की की कहानी, र प्रथम गद्यरचना मानी जाती है, हिंदी की प्रथम गद्यरचना अगर आपसे कहीं पूचता है, और आप्शन में आपको रानी केत्की की कहानी दिख जा रही है, तो आप फट से उसका जवाब टिक करेंगे, इसके लेखक कौन है, इंसाल लाखा मैंने बता दिया, तो दिबोल लाए राम ब्रेच बेनी पूरी, चलिए फटाक से जवाब इसका बताईए, कौन सा विकल्प इसका सही है, बाइस नंबर का जवाब जिनोंने डी विकल्प चुना है, राम ब्रेच बेनी पूरी, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि यह जो है, गेहूं और गुलाब शंग्रा है प्रशन नमबर 20 आपके सामने है एक बार फिर से 23 नमबर प्रशन कहरा है इस समय 4 बजा है ठीक है थोड़ा समय छोटा कर ले रहा हूं किकि इसके दोनों विकलप आपको देख जाए हाँ चलिए अब बताइए प्रशन जो आपसे कहरा है कि इस समय 4 बचा है इसमे असुड़ी आपको किस प्रकार की असुड़ी है ये प्रशन फोड़ा आच्छा हो गया पहला वर्तनी संबंदी B कहा रहा है लिंक संबंदी C वचन संबंदी D कहा गुरा है विराम संबंदी बिराम चिं संबंदी इन 4 में से सचुन ये कौन सा विकलप आपके लिए सबसे उपीप्त होगा आपको क्या लग रहा है इसमें चार बजा है तो इसमें कौन सी गलती है ठीके आराम से सोच के कमेंट करिए इसमें क्या आपके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है क्यों कि अब UP SSC कि स्पेस पर चला है UP SSC अब कुछी चीज़े ऐसी लेकर चला है जो आपको डीप नॉलेज की जरूरत होती यानि उसके बारे में अच्छे से जानते हों तो इसमें जिनोंने जबाब चुन रखा है कौन सा कौन सा विकल इसमें सही होने जा रहा है जिनोंने चुन रखा है वचन संबंदी यह बिलकुल सही है क्योंकि यहाँ पर वचन संबंदी आपको असुधी मिलेगी चार बजे हैं ऐसा होना है इस समय चार बजे हैं यहाँ पर यह होगा बजा है यह नहीं ठीक है तो इसमें वचन संबंदी एक वचन दोई वचन दो जो आपके होते हैं उससे संबंदित है चलिए अगले प्रशन की और बढ़ते हैं प्रशन नमबर 24 आपकी स्क्रीन पर है इस प्रशन में अगर देखें ठीक है बहुत बढ़ियां ये भी प्रशन है इसमें आपको फोताना है असुद्धी से संबंद पुस्तक आपको कहां मिली डी कह रहा है उत्साह सीरसक निवन्द अच्छा है इन चारों में से आप सही जवाब चुनें और सही जवाब कमेंट करें या लिख रहें अंत में आप कमेंट करिएगा मेरे इतने सही गए चलिए इसका जवाब बताईए आप तो जिन्होंने विक यहां पर जो है इस चिन्ह का प्रियोग होना चाहिए ठीक है यहां पर जो चिन्ह आना चाहिए वह आपका बिसमयाद बोधक चिन्ह का प्रियोग जो है आशरी यहां पर प्रकट हो रहा है इसलिए इस चिन्ह का प्रियोग होना चाहिए ठीक है अल्ली चीज देखें पुस्तक आपको कहां मिली ठीक तो ये आपका कहीं न कहीं इसमें फिर भी रामचिनवाली आपको समस्य आएं देखने को मिल जाएगी चलिए अगले प्रशन की और बढ़ते हैं अगला प्रशन आपके सामने है एक बार फिर से प्रशन है 25 फिर से सुद्धवा की वाकि से सम्मंदित अच्छे खासे प्रशन इसमें होंगे और UPSC में एक और चीजें UPSC में सिर्फ रचना के आधार पर जो वाकि बनते हैं उनी से सम्मंदित सवाल पूछेगा यहीं आपके स्लेबस में है रचना के आधार पर बनने वाले अर्थ के आधार पर बनने वाकियों से सम्मंदित सवाल नहीं होंगे रचना के आधार पर जो पहले दूसरे तीसरे इससे पहले मैंने एक यह सिरीज आज दूसरी है इससे पहले की सिरीज हो चुकी है तो जिन लोगों ने नहीं देखा है उन 100 questions को वो भी जाकर चैनल पर पड़ी है वीडियो उसको जरूर देख लेए उसमें भी अच्छे questions आपके हैं इसी बेस पर वो भी चल लई है तो 25 नमबर प्रशन को हम देखते हैं निमलिखित मैंसे सुद्ध वाक की है पहला कहरा है समा वाक की आपका सुद्ध है चलिए जो लोग जानने हैं जो लोग नहीं जानने हैं दोनों लोग कमेंट करके बताइए इन में से सुद्ध आपका कौन सा है ऐसे ही आपको बिलकुल प्रशन वहाँ देखने को मिलेंगे क्योंकि ये जो प्रशन मैं आपके सामने लेकर आया ये प्रशन बिलकल UP SSSE के 2019 में हुई सारी परिच्छाओं पर आधारित हैं इसलिए जूनियर असिस्टेंट के लिए अगर आप 800 प्रशनों की ये स्रंखला मेरे साथ कम्प्लीट कर लेते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपका इस बार का जूनियर असिस्टेंट एकदम प समाज में आरा जकता की समस्या बढ़ रही अरा जकता खुद एक समस्या है तो यहां समस्या नहीं ठीक है समाज में आरा जकता बढ़ रही है अगले में गुलामी की बेडिया गले में नहीं पैर में गुलामी की बेडिया पड़ी रही ये सही होगा मोहन और मोहन का पुत्र यहां सर्वनाम संबंदी असुद्धी है मोहन और उसका पुत्र जो है दिल्ली गए है तो ये तीनों के बारे में यानि एक साथ आपके चार क्वेशन तैयार हो रहे हैं आगे बढ़ते हैं असुद्ध वाके चुन्ना है अभी तक सुद्ध चुन्ना था पहला विकल्ब कह रहा है पहला वाके कह रहा है उनकी आजकल देनिये हालत है वा सिलाई सिखती है और अंग्रेजी पढ़ती है C बोला है मैं माता जी को खाना दे कर आई D बोला है तुझे गया चाहिए इन चारों में से चलिए आप अपना जवाब कमेंड करें कि जो भी आपका विकल्ब इसमें से असुद्ध है वो कौन सा है 26 नंबर प्रशन का जवाब आपकी स्क्रीन के सामने है जल्दी से जल्दी देने की कोसिस करिए बिल्कुन सही जिन्हों ने इसमें से आपसें चलिए रखा है चारों में से कौन सा C वाला ठीक है मैं माता जी को खाना दे कर आई यह ही वाकी आपका गलत है बाकी तीनों वाकी आपके सुद्ध है ठीक है A, B और D में लिखे गए वाकी सुद्ध है C विकल में लिखा गया वाकी आपका सुद्ध है अगर इसका सुद्ध रूप मैं आपसे पूछू तो क्या होगा सुद्ध रूप इसका क्या होगा यहां खाना दे कर आई नहीं खाना परोस कर आई इसका सुद्ध रूप होगा मैं माता जी को खाना परोस कराई आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण नंबर 27 आपकी स्क्रीन के सामने है चलिए बोल लाएं निमलेखित में से सुद्धवा की कौन सा है बहुत छोटे वाकी मैंने रखे है A कहरा है दान दिया B कहरा है प्रयोग होना C कहरा है प्रश्ण पूचना D कहरा है प्रतिच्छा करना इन चारों में से कौन सा आपका विकल्प सही है इस चीज को आपको बताना है चलिए सोची अच्छे से और फिर इसका जवाब कमेंट करिए दान दिया, प्रश्ण पूछना, प्रियोग होना, प्रतिच्छा करना, इन चारों में से कौन सा विकल्प सही है ठीक है, सुद्ध बाकी आपको बताना है बिल्कुल सही इनमे जिसने भी विकल्प आपका डी चुना है वो लोग बिल्कुल सही हैं वो बिल्कुल करेक्ट हैं प्रतिच्छा करना अपने आप में सही है बाकी दान दिया नहीं दान किया जाता है प्रश्ण पूछना नहीं प्रश्ण करना सुध होता है ठीक है प्रियो सीव, तीसरा कहरा इंद्र, चौथा कहरा ब्रह्मा, बताइए, हर शब्द का अर्थ क्या है, ठीक है, तो बिल्गों सही जीन के दिमाग में घूं गया होगा हर-हर, ठीक है, महादेव, वो बिल्गों समझ गये हैं, क्योंकि हर शब्द बोलते हैं किसको, सीव को, महादेव को और अगर मैं आपसे पूछो हरी, हरी किसका अर्थ है, तो विश्णू हो जाएगा, चलिए आगे बरते हैं, प्रश नमबर 29 आपके स्क्रीन के सामने है, एक बार फिर से, इन में से सारंग किस अर्थ को बेक्त नहीं करता, यानि सारंग का आपको अन्यकार्थी सब्दरीन म अपने दोस्तों को भी यह वीडियो जरूर सेर करें, आठ सो प्रस्नों की जो सेंखला चल लएगे, हर एक प्रस्न की जो सो की होती है, यह तेलिग्राम चैनल पर आपकी पीडियो डाल दी जाती है, आप टेलिग्राम चैनल इस वीडियो को देखकर जोईन कर लें, वहाँ पर आपको ये पीडियाब मिल जाएगी और अनी भी जो material होते हैं वो telegram channel पर ही मिलते रहते हैं अनी जानकरियां उसी पर उपलब्द रहती हैं फेस्बूक पेज़ पर भी आपको मिल जाएगा फेस्बूक गूरूप पर भी उससे भी जोड़ जाएं तोंतिस का जिन्होंने जवाब भी दिया है वो बिल्कुल सही है बाण्र जो है वो सारंग का अर्थ नहीं होता है बाकी तीनों धन्र, सेरयन और भ्रमर सारंग के अर्थ होते हैं प्रशन थीस आपके सामने है प्रशन थीस कहा रहा है निमलिखित विकलपों में से चीवर सब्द का सही तत्परी चैन करिए यह प्रश्ण मैं छोटा कर रहा हूं आपको भी दिखने लगे इसके 4 विकल्प इन में देखिए इसके विकल्प इस पकार है विकल्प एक कहरा है चीवर कार्थ चीळने वाला हत्यार होगा B कहरा है बहुत भीच का वस्त्र होगा C कह रहा है चीरा जाने वाला वस्त्र होगा D कह रहा है उपीप्त में से कोई नहीं तो चलिए comment करिए इसका चीवर कार्थ क्या होगा तो जिनोंने B विकल चुना है वो बिल्कुल सही है बहुत भीच्छों के वस्त्र को क्या बोलते हैं चीवर बोला जाता है चलिए अगले प्रशन की और भरते है प्रशन संख्या आपकी 31 स्क्रीन के सामने आ रही है प्रशन संख्या 31 में आपको बताना है प्रवंचना का समानार्थी सब्द कौन सा है प्रवंचना का समानार्थी आपको चुनना है ठीक है यानि ऐसा सब्द जो उसी का मनलब उसी सब्द का आर्थ दे विकल्प ए कहरा है ठगी या धूर्तता B कहरा है मितरता C कहरा है सहायता D कहरा है उपिप्त सभी इन्चारों में से आपको चूच करना है कि कौन सा विकल्प आपका उचित है प्रमंचना का समाना अर्थी बिल्कुल सही 31 नंबर का जबाब जिन्होंने क्या चुना रखा है चुन रखा है जिन्होंने ए विकल्प चुन रखा है वो बिल्कुल सही प्रमंचना का आर्थ होता है ठगी या धूर्तता है इसको प्रमंचना कहते है अगला प्रशन आपके स्क्रीन पर है 32 नमबर प्रस्चन है, 32 नमबर प्रस्चन कहरा है, हमसे किताब पढ़ी जाती है इस वाकी में वाचि आपको find out करना है, ठीक है व्याकरणी कोटियों से संबंदित सवाल होंगे कम से कम आप 10 सवाल तो मानी सकते हो तो वाचि भी वैकरणि कोर्टी हों के अंतरगत आता है, बिकल वे कह रहा है, क्रतवाचि भी कह रहा है, करमाचि C कह रहा है, भावचि D कह रहा है, कोई नहीं, इन चारों में से चूच करना है, हमसे किताब पढ़ी जाती है, तो जिनोंने बिल्कुल सही बिकल B को चुन रखा है वो एकदम सही है यहाँ पर किताब पढ़ी जाती है इसी पर मेन फोकस है ठीक है इसलिए इसमें करमवाची होगा अगला प्रशन कहरा है करमवाची का उधारन आप खुद पहचानी है चारों में से विकल्प ए करा है उससे पत्र लिखा जाता B कहता है प्रभा कपड़ी दोती है C कहता है नवल कविता पढ़ता है बहले ही उसे से जोड़ दिया लेकिर में फोकस पत्र पर है इस वाकी को भाव आची में बदलना है आपको उसका रूप कौन सा सación होगा विकल देखते हैं अमन से चला नहीं जाता, B कहता है अमन चलता है, C कहता है अमन चला सकता है, D कहता है अमन चलता ही नहीं, तो इन चारों में से आपको बताना है कि इसका भाव वाच्ची कौन सा होगा, वाच्ची से संबंदित फिर से अगला प्रशन है, तो जिन्होंने वि सुद्धी का चुनाओं करें A विकल्ब कहरा है वर्तन B कहरा है वर्तन C कहरा है वर्तन D कहरा है वर्तन इन चारों में से वर्तन की सुद्ध आपकी सब्द क्या होगा सुद्ध वर्तनी क्या होगी वो चुनना है चलिए कमेंट करिए फड़ा फड़ जबाब देते रहें और विल्कुल सही जिनों ने विकल्ब D चुना है वो एकडम सही है क्योंकि वरतन की सुत जो वरतनी होती है वो विकल्ब D में लिखी गई है अगले प्रशन की हो और वरतन है अगला प्रशन आपके स्क्रीन के सामने है सेंतिस नमबर का प्रशन निमलिखित वाक्यों में सरलवाक की कौन सा है ए कहरा है राधा नास्ती और गाती है बी कहरा है जो नास्ती गाती है वा राधा है C कहता है राधा नास्ती गाती है D कहता है सूर्य निकला और फूल खिल उठे इन चारू में से आपका कौन सा आपका सरलवाकी है इस चीज को चुनना है सरलवाकी कौन सा है सरलवाकी वय वाकी होते हैं जिनमें एक आपका क्या हो वो देश हो और एक ही विधे हो ऐसे वाक्यों को सरल वाक्य कहा जाता है ठीक है साधारतेया या साधारण वाक्य आप प्रशन जो विकलब C में लिखा वाक्य इसको देखिए ये सरल वाक्य का उधारण है अगले प्रशन की ओर बढ़ते हैं प्रशन नमबर 38 आपकी स्क्रीन के सामने पर है नम्मबर haloक्यों में मिस्र वाक्य कौन सा नहीं है ये आपको find out करना है कौन सा मिस्र वाक्य नहीं है पहला विकलब कहरा है विशालने जो mobile खरीदा वार नया है B कहरा है जैसे ही Official जैसे हम बस से उतरे रिक्सवाले दोड़ पड़े C कहा रहा है जो लोग परिष्रमी थे वो सफल हो गए D कहा रहा है रूबी घर जाकर भी काम में नहीं लगी तो इसमें से मिस्रबाकी का उधारण कौन सा नहीं है तो इसमें से मिस्रबाकी का उधारण विकल्ब D में लिखा गया नहीं है चली अगले प्रशन की और बढ़ते हैं 49 नंबर प्रशन कह रहा है पूर्ब में पत्रलेखन से संबंदित मैं बार बार बोल ला हूँ पत्रलेखन से कम से कम 3 प्रशन और 3 से 5 के बीच में पत्रलेखन से 60 प्रशनों में आपके सामिल होंगे ठीक है पत्रलेखन की मेरी लेक्षर जो है इसी चैनल पर पड़ा हुआ है आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं आप YouTube चैनल पर जाकर के पत्रलेखन की मैंने PDF सेर की है 11-12 पेज की ठीक है प्रिंटेड है अच्छी वहाँ से देख सकते हैं पत्रलेखन सम्मधित कोई भी अगर आप वह मेरी लेक्षर देख लेता हैं साथी साथ वह मेरी पीडिय पढ़ लेते हैं ठीक है तो क्वेशन देखते हैं पूर में प्रेषित पत्र को याद दिलाने के लिए भेजा जाने वाला पत्र क्या कहलाता है ए है परिपत्र बियुता सी बिग्यति डी है अनूइ अगर आपको पहले कोई पत्र भेजा गया है ये कारेलाई कारिकाज में होता है और फिर उस पत्र पर कोई अगर प्रत्क्रिया नहीं मिलती है तो फिर से एक पत्र भेजा जाता है उस पत्र को अनुस्मारक कहा जाता है ठीक है अगले प्रशासनिक छेत्र में पत्र लेखन का क कर लितनी हाइटेक चीजें हैं ठीक है तो वहाँ पत्र लेखन की क्या जरूरत है बिकल्ब देख लेते हैं एक एराय अस्थाई प्रलेख का बीक एराय कोसल छेम पूछने का सी एराय सिष्टा चार निभाने का डीक एराय आमंतरन देने का ठीक है तो अगर बेवसाई यहम प पर मैंने ऐसा नहीं कहा था इसलिए यह सारी चीजें इस्तेमाल होती है चलिए अगले प्रश्ण की ओर बढ़ते हैं प्रश्ण नम्बर 41 फिर से पत्र से संबंदित आपके सामने है कारयाले पत्र में सबसे उपर क्या लिखा जाता है जो कारयाले से संबंदित पत्र होते ह उनमें सबसे उपर क्या लिखते हैं, पत्रकर्मांग लिखते हैं, कि दिनांग लिखते हैं, कि कारेले का स्थान लिखते हैं, कि प्रेसिती को संबोधन, लिखा ये चार हो जाता है, लेकिन अब कौन सा पार्ट कहां पर रखा जाएगा, ये सब कुछ मैंने लेक्चर में भी बताया है, ठीक है, तो वहाँ से देखकर आप समझ सकते हैं, पत्रलेखन में जो है, अब इसका जबाब 41 नमबर का जबाब, जिनों ने बिल्गुल सही ए चुना है, वो एकदम सही है, ठीक है, पत्रकर्मांग सबसे उपर डाला जाता है, उसके बाद अनी चीजें आती है, चलिए 42 नमबर प्रश्ण आपके सामने है, 42 नमबर प्रश्ण कहए रहा है, फिर से पत्रलेखन से संबंदित सवाल है, ठीक है, एक पुत्र अपने पिताजी को पत्र लिख रहा है, तो किस संबोधन का वा प्रियोक करेगा, ठीक है, संबोधन पूछा गया है आपसे, ठीक प्रिये पिता जी तो बोलते नहीं, प्रिये मित्र बोलते हैं, ठीक है, पूजी पिता जी ही आपका इस्तेमाल होगा, अगला प्रशन आपकी स्क्रीन के सामने है, 43 नंबर, 43 नंबर प्रशन कह रहा है कि अधिसूचना के संबंद में कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है, अधिस इसका संबन आम जनता और संबन्दित वेक्तियों से होता है C बोला इसे राजपत्र वा समाचार पत्रों में प्रकासित किया जाता है D कहता है प्रथम पुरुस सैली में ये लिखा जाता है इन चारों में से कौन सा विकल्प आपका गलत है वो चीज आपको चुनना है तो बिल्कुल सही उनका जबाब होगा जिनों ने D चुना है क्योंकि ये जो वाक की लिखा ये गलत है जो अधिसूचना होती है ये हमेशा अन्यपुरुस सैली में लिखी जाती है प्रथम पुरुस सैली में नहीं ठीक है अधिसूचना हमेंसा अनिपुरु सहली में लिखी जाती है अगले प्रेशन की ओर बढ़ते हैं अगला प्रेशन कहरा है ये दि कोई पत्र सभी संबब्द कार्यालायो को प्रेशित किया जाता है तो उसे क्या कहते है विकल्प इस प्रकार है बेक्तिगत पत्र, B कहरा है कार्यालाय आधि, C कहरा है अधिसूचना, D कहरा है परिपत्र इन चारों में से आपको चूच करना है कौन सा विकल्प आपका बिल्कुल सही है तो बिल्कुल सही, जिनों ने आपका चूच किया है D option, वो बिल्कुल सही है क्योंकि परिपत्र एक ऐसा पत्र होता है जब कोई सूचना एक साथ सभी विभागों, प्रभागों या कारेलयों को भेजना हो जानकारी देनी हो तो उसके लिए परिपत्र जारू किया जाता है ठीक है, सर्कुलर जारी किया जाता है 45 नमबर प्रशनाप के सामने फिर से स्क्रीन पर है हिंदी कहानी का विकास किस पत्रिका के प्रकासन से प्रारंब होता है A कहरा है बनारास अकबार, B कहरा है नागरी, प्रशाणड़ी पत्रिका C कहरा है सरस्वती, D कहरा है इंदू इन चारों में से आपको चुनना है ये साहित के इतिहाद से सम्मंदित प्रशन आपके सामने है चलिए कमेंट करते रहिए बोलते रहिए भाई एनरजी नहीं लूज करनी है बोलते रहिए 45 का जवाब जिन्होंने C चुना है सरस्वती नामक पत्रिका जो थी इसी पत्रिका को यह स्रेज आता है कि हिंदी कहानी इसके बाद ही आरम हुई ठीक सरस्वती नामक पत्रिका से अगले हम बढ़ते हैं अगले प्रशन की ओर बिद्यापती किस रचना से मैथिल कोकल के नाम से प्रसिद हुए है इसको आपको बताना है मैथिल के उकिल क्योंकि ये मैथिली के कभी है ठीक है तो किस रचना से ये फेमस हुए बिकल दे रखा पदावली बी दे रखा कीर्ट लगा पता का सी दे रखा है विभाग सार डी कहरा है अन्निकोई ऐसा है तो इन में से आपको चूच करना है 46 नंब ये भी है पदावली में कि पदावली इन्होंने जो लिखा था बिद्यापती ने ठीक है ये पदावली इन्होंने हिंदी में रचना की थी तो एक जानकारी इससे जुड़ी ये है अगला क्वेशन आपके सामने है भासा से सम्मंधित प्रशन है आपके मगही किस उभासा क कह रहा है पूर्वी हिंदी डी कह रहा है बिहारी इन चारों में से आपसे चूच करना है तो 47 नंबर का जवाब बताईए फटा फट बोलिये मगही अगर देखें किस उभासा के अंतरगत आती है तो ये बिहारी ठीक है ये आपका सही होगा विकल्ब डी तो विकल्ब डी जिनोंने चूच किया है वो सही है अगर बिहारी उभासा के अंतरगत और मैं देखूं कौन कौन सी भासा आती है तो इसमें एक आती है ये भोजपूरी और दूसरी आपकी जो भासा इसके अंतरगत आती है वो आती है मैथली तो आपसे कभी मान लीजे पूछ भी ये भी पाल आ जाए कि बिहारी उपभासा के अंतरगत कितनी बोलिया आती हैं अगले प्रश्ण के और बढ़ते हैं अर्टालिस नंबर प्रश्ण कहा है अर्ध मागदी अब्रांस से बिक्सित कौन सी बोली है A कह रहा है बांगरू, B कह रहा है बगेली, C कह रहा है ब्रश्ण भासा, D कह रहा है भोजपुरी इन चारों में से आपको चूच करना है कि कौन सी ऐसी बोली है जो अर्ध मागदी अब्रांस से बिक्सित है तो बिल्गोश सही जिन्होंने जबाब 48 नंबर का जबाब B विकल चुना है बगेली ठीक है वह एकदम सही है अर्ध मागदी जो अब्रांस है यह बगेली बोली से बिक्सित हुआ है ठीक है उससे बिक्सित बोली बगेली है बगेली का मलब क्या होता है कहां बोली जाती है यह आपको जो है बताना है आपके लिए एक तरीके से ग्रहकारी हो इन चारों में से अबातान कारक आपको ढोड़ना है कि अपादान कारक किस में है ठीक है अपादान कारक इससे पहले भी प्रशन में मैंने बताया है कारक से संबन्दित होगा विकल्पसी जिन्यों ने चुना है वो बिल्कुल सही है जहां पर आपको अलग होने का भाव मिल ज जाए या अलग होने का भाव मिल जाए वहां आप एकदम आख बंद करके मार सकते हैं कि इसमें जो है अपादान कारा का रहा है प्रश नमबर पच्छास हाब सेंचुरी पर हम लोग पहुंच चुके हैं पच्छास नमबर कह रहा है कि निम्न में भाव आचक संग्या कौन सी ह इन चार में से भाव आचक संग्या यानि जहां से कोई भाव निकले तो केवल एक ऐसा आपको विकल ए देख रहा है जो आपका भाव दर्सारा अनि कोई भाव दर्साने वाला सब्द ही नहीं है इक्यावन नमबर प्रशन आपके स्क्रीन के सामने है जैसे जैसे मैं घर से दूर होता गया वैसे वैसे मेरा डर बढ़ता गया कैसा वाकी है इस वाकी को आपको ढूड़ना है कि ये कैसा है ये सरल वाकी है कि मिस्टर वाकी है कि सयुक्त है कि आपका इन में से कोई नहीं आ आप एक चीज़ मान लें ऐसे ही प्रशन यूपी ट्री ट्री जूनियर असिस्टेंट में आपको मिलेंगे 100% मैं यह बोला हम ठीक है ऐसे ही बिल्कुल प्रशन आपको मिलने जा रहे हैं तो चले इसका जब आप एक्याओन नंबर का कमेंड करें तो जिनोंने मिस्र वाकी को स नोचा है कमेंड किया है वो बिल्कुल सही है क्योंकि मिस्र वाकी में आपको ऐसे वाकी मिलेंगे कि जिसमें एक प्रधान वाकी होगा और दूसरा जो उप वाकी होता है वो आस्री तो उप वाकी होता है उसका जब तक हम मतलब नहीं सबल लेंगे तब तक पहले का आर्थ क का आर्थ बताईए इसको थोड़ा मैं सोटा कर रहा हूं ताकि आपको चारू विकल दिखें अब आपको दिख रहे हैं देखिए ए विकल कहरा है नाम मातर की वस्तु से काम नहीं चलता बी कहरा है जल समस्या होना सी कहरा है कंबर साथ होना डी कहरा है भूगा रहे है तो इन चारू में से लोकोक्तिकार्थ अगर मैं इसके सही बात करूँ तो ये विकल जिनों ने चुना है नाम मातर की वस्तु से काम नहीं चलता वो बिल्कुल सही है अगले प्रशन की और बढ़ते हैं जो प्रशन संख्या आपकी तिरपन है ठीक है तिरपन नंबर प्रशन संख् प्रशन आपके लिए बनाए है ठीक है उसी प्रकार रहा है चलिए बताजये प्रियोख के आधार पर क्रिया विशेशन, विकल्ब ब कह रहा है दो B कह रहा है चार, C कह रहा है तीन D कह रहा है पांच, इन चारों में से चलो बताओ कौन सा विकल्ब सही है, तिरपन नमबर जवाब दीजिए, कमेंट करिए बोलते रहिए, जहां पर हैं, कुछ ना कुछ करते रहिए प्रियोग के अधार पर ये तीन बनते हैं अगले प्रशन की वर बढ़ते हैं, चववन नमबर प्रशन आपकी स्क्रीन के सामने है, कह रहा है इन में से कौन जातिवाजक संग्या से भाव आचक संग्या बनाया गया है, इन चारों में से आप चुनिए, पहला कह रहा है बुढ़ापा, बी कह रहा है कठोरता, सी कह रहा है सजावट, दी कह रहा है अपना पन, इन चारों में से चलिए बताईए, चमवन नंबर के प्रश्ण में, कौन सा इसमें बना हुआ है, तो जिनों ने बुढ़ापा विकल चुल लिया है, वो बिल्कुल सही है, यह जातिवाचक संग्या से भाववाचक संग्या बनाई गई है, एक अवस्था दर्सारी है, ठीक है, आगे मैं बात करूँ, भाववाचक संग्या जो बनती हैं, उसमें आप भी पढ़े होंगे, जैसे आप मान लिजिए, इसमें ता लगाकर बनाया हो जाएगा, इस तरीके से बनती रहती हैं, ठीक है, पच्पन नमबर देखते हैं, सबसे लास्ट में मैं आपके लिए एक माहा एपीशोर लाओंगा, उसमें सब कुछ रिवाइज करा दूँगा, ठीक है, सबसे आन्त में ये 800 प्रशनों की स्रिंगला समाप्त होने के पूरा हिंदी व्याकरण में आपको एक बार फिर से रिवाइज कराऊंगा, पूरा सब कुछ हाल टूटल, ठीक है, एक महराथन क्लास लेंगे, उसमें हम लोग 4-5 घंटे में सब कुछ पढ़ लेंगे, पच्पन नमबर प्रशन कहरा है, इन में से कौन सा सब्द क्रिया से बना हुआ विशेशन नहीं है, तो इन 4 में से चलिए बताइए, पच्पन नमबर का जबाब, जो लोग सी विकल्ब समझ रहे हैं, वो बिल्कुल सही समझ रहे हैं, क्योंकि समझना कोई विशेशन नहीं है, अनि जो विकल्ब दिये गया है, चालू, ठीक है, कमाउ, पठित ये तीनों के तीनों आपके क्रिया से बने हुए विशेशन चारों में से चूच कर नहीं है, चारों में से की ओर बढ़ते हैं अगले प्रशन की ओर आपको स्क्रीन के सामने है कराई दूधारी बोलाइघ का पाई तो इन चारों तो बिल्कुल सही जिनोंने जब आप चुन रखा है भी पूरवी राजस्थान वो सही है क्योंकि डुढ़ाडी बोली को जैपूरी बोलते हैं ठीक है जैपूर में बोली जाने वाली ये भासा है तो जैपूरी बोली भी इसको बोलते हैं प्रशन नमबर अठावन आपकी स्क कहते हैं चोर चोर मौसेरे भाई ये भी एक लोको ओकती है ए विकलब कह रहा है मोशक ब कह रहा है ससी सी कह रहा है बेसर डी कह रहा है धनद इन चारों में से बताओ कौन सा विकलब है चलो अठावन नमबर का जबाब आप लोग कमेंट करें फटाक फटाक हाँ फटाफट प्रयवाची होता है अगर मैं आपसे पूछू चोर के अनि प्रयवाची कौन से हैं तो दस्वी भी होता है दूसरा तसकर होता है अनि प्रयवाचीयों में और इसका एक वो भी बोलते है रजनी चर ठीक है रजनी चर भी इसको बोलते है और एक इसका जो सबसे ब्वाड़ समौँ हुआ चेक संगया नहीं है दीख राय इन में से कोई नहीं तो बताओ बहुत आसान सा प्रशन मैंने डाला इससे संबननित सभा जो आपका है सभा 69 नंबर का प्रशन जो है इसका जबाब सही होगा विखल भी साथ नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर एक बार फिर से सामने है साथ नंबर प्रशन आप से कह रहा है कि संभिधान के अनुछे 351 में किस विसे का वर्डन है बहुत बढ़ियां प्रशन है बताईए अनुछे 351 जी एस भी आगई इसी में में किस विसे का वर्डन है पहला कह रहा है संग की राजभासा बी कह रहा है उच्छतम ने आले की भासा सी कह रहा है पत्राचार की भासा डी कह रहा है हिंदी के विकास के लिए निदेश चलो बताओ फटाफट देखते हैं जी एस किसकी अच्छी है कमेंट करके बताईए 351 में तो जिन्होंने बिल्कुल सही कमेंट किया है कौन सा ABCD में कौन सा D वाला वो बिल्कुल सही है ठीक है हिंदी के विकास के लिए निदेश आपके 351 में किये गए है 161 नमबर प्रशन आपके सामने है सब्द रचना के अधार पर बताईए कौन सा सब्द योगरूड है ठीक है मैंने इसे पहले भी प्रशन में आपसे इस बारे में चर्चा की थी पिछले वीडियो में अच्छे से उस वीडियो को आप देख सकते हैं े कराया पवित्र बी कराया कुसल सी कराया भी में दी कराया जलज इन चारों में से आपको योगरूड सब्द चुनना है चेलज के बिल्कुल सही चुना है जलज कि जलज का अर्थ होता है कमल ठीक है तो जलज कमल के अर्थ को दे रहा है या जलज कमल लब होता है जल से उत्पन दो से मिलकर बना लेकिन दे अर्थ किसका रहा है एक रूड सब्द का कमल ही इसका मलब होता है इसलिए योग रूड सब्द के अंतरगत आएगा बासट नमबर पर आपके सान्हे है, कौन सा योगिक सब्सब्द है, ठीक है, एक 라 लिखक, बी कर आ पुस्तक, सी कर आ बिद्याले, डी कर आ योगी, इन चारों में से बताए योगिक सब्सब्द आपका कौन सा है, ठीक है सब्दों से related ठीक है जितने important है मैं वो सब कुछ लेकर आ रहा हूँ आप किताब बंद कर दीजिए केवल 800 प्रश्ण मेरे साथ revise कर लिजिए आपकी पूरी हिंदी में guarantee लेता हूँ सब कुछ revise हो जाए ठीक है हर दिन की जो हमारी सिंखला इसको आप follow करते रहे हैं पू जाना चाह रहा हूँ कि जो हमारा Facebook का आपका group चला है उसको जरूर जोइन करें ठीक है उसके साथ ही साथ अन्य जो चीजें है आपके Facebook के साथ ही साथ टेलिग्राम का जो हमारी ये चैनल है चैनल की link आपको PDF में लगी मिल जाएगी या नीचे इसी में जो है चैनल की link लगी भी है आप YouTube के description में जाएगे वहां मिल जाएगी साथ ही साथ क्योंकि टेलिग्राम पर ही आपको मैं फिर से बता दूँ कि टेलिग्राम पर ही सारी PDF इसकी आपको मिलेंगी जो ये मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसकी सारी PDF आपको टेलिग्राम पर मिलेगी इसलिए इस रिंखला आपके साथ लेकर आ रहा हूँ एक बर फिर से और अगले चीज वेबसाइट जो हमारी है परिक्षाप्लस.org इस पर भी आपको study से related material और ये सब कुछ मिलना शुरू हो जाएंगे बहुत जल्दी आप वेबसाइट भी विजिट करते रहें अन्नी चीजें जो जो मैंने बताई हैं उस पर ज़रूर ध्यान दें अगले प्रशन की और बढ़ते हैं अगला प्रशन जो है प्रशन अंख्या 63 आपके सामने है 63 नमबर कह रहा है परियंत का सही सब्दीगम बताईए ठीक है बहुत बढ़ी है प्रशन है इसलिए मैं इसको लेकर आया हूँ क्योंगे सब्दीगमों से सवाल आपसे पूछने लगा है तो मैंने सुचा क्यों ना कुछ प्रशन दे कर ये भी आपका मैं रिवीजन करा दूँ तो इगमक सब्दों का सही अर्थ इसमें क्या है ए बोला है सीमा तक फिर पलंग ब कह रहा है पलंग सीमा तक सी कह रहा है प कमेंट करें जो लिख रहे हैं वो भी लिखते रहें तिरसर नंबर का सही जवाब आपका होगा बी क्योंकि परियक का आर्थ होता है पलंग ठीक है और परियंत का आर्थ होता है सीमा तो जिनोंने वी विकल्ब चुना है वो एकदम सही है अगले प्रशन की और बढ़ते हैं चौसर नंबर प्रशन फिर से सब्द युगम से है आपकी स्क्रीन पर है प्रदीप और प्रदीप का सही युगम सब्द युगम क्या होगा ए कहरा है विपरीद दीपक बी कहरा है दीपक विपरीद सी कहरा है दीपक प्रतिरो डी कहरा है प्रतिरो दीपक ठीक है तो कहीं प्रदीब का अर्थ होता है विप्रीत और प्रदीब का अर्थ होता है दीपक तो जिन्होंने विकल्प पे चुना है वो बिल्कुल सही है और जिन्होंने नहीं चुना है वो आगया से ध्यान रखेंगे पैसर डंबर प्रश्ण है इनमें से किस विकल्ब के सभी सब्द संग्या से बने विशेशन हैं संग्या से बिशेशन बने हैं पहले ए कह रहा है पोरोडि मान विए लखनावी बी कह रहा है आलसी पैत्रिक लिखित सी कह रहा है वैवाहिक भीतरी पढ़ाकू डी कह रहा है स्रमिक बिदेसी बनावटी इन चारों में से चूच करो कौन सा ऐसा विकल्ब है जो आपके हर शब संग्या से बने विशेशब है ठीक है बिल्कुल कमेंट करिए जिनोंने विकल्ब पे चुना है वो बिल्कुल सही है क्योंकि पौरोडिक पुराण से मानों से लखनावी से बना हुआ आपका अलग अलग इनमें सब्द है छासर नंबर प्रशन आपकी स्क्रीन पर है प्रतवी राज राशों के रचनाकार कौन है तो प्रतवी राज राशों के रचनाकार है चंद बरदाई ठीक है चंद बरदाई है चंद बरदाई और प्रतवी राज एक ही दिन जन्म हुआ एक ही दिन मरे एक ही साथ हमेशा रहे इसलिए चंद बरदाई ने क्या रचना की प्रतवीराज रासों की रचना की अगले प्रशन की और बढ़ते हैं सरस्ट नमबर प्रशन अंग्रेजी से हिंदी ये कही ना कही प्रशन आपको मिलने जा रहे हैं इसलिए मैं इस बार इन प्रशनों को सामिल कर रहा हूं इन प्रशनों को सामिल कर रहा है कि एक प्रशन आपका देता है अंग्रेजी से हिंदी ये ना बाद के तो तीन से चार प्रशनों में आने की बिलकुल संभाव होना है इसलिए मैं इन प्रशनों को सामिल कर रहा हूं इसमें बोल ला है कि disaster to environment is the biggest problem इसका जो है हिंदी ये ना बाद क्या होगा ए विकल में कह रहा है प्रशन से बचना चाहिए बी कह रहा है पर्यावरण को हानी पहुचाना आज की बड़ी समस्या सी कह रहा है भन प्रशन हमारी समस्या डी कह रहा है प्रशन एक समस्या है तो जो लोग जानने हैं इसका विगल बिल्गुल सही, कमेंट करें, disaster to environment, ठीक है, परियावरन को हानी बहुचाना, आज की बड़ी समस्या है, विगल भी एकदम सही है, तो जिनोंने बी चुना है, वो एकदम सही है, फिर से मैंने वही चीज डाला है, लेकिन इस बार थोड़ में बताना है तो चलिए वाकी आपके सामने है वाकी कह रहा है सिच्छा मनुश्य जीवन की नियू है इसका सुध अंग्रेजी अनुबाद बताइए आप पहला कह रहा है एजुकेशन इस नेसेसरी फाराल बी विकल्ब कह रहा है एजुकेशन इस फाउंडेशन आप आवर ल कमेंट करिए फट से जो लोग जानने है वो कमेंट करिए तो अरसट नंबर का जबाब आपका बिल्कुल सही होगा कौन सा अविकल्ब बी जीनों ने चूच किया है एजुकेशन इस फाउंडेशन आप आवर लाइफ क्या सिच्छा मनुश्य जीवन की नियू है तो अगले प्रशन आपकी स्क्रीन के सामने है और अगला प्रशन उनातर नंबर आपके सामने है कह रहा है अरपिद ने मैच जीत लिया होगा वाकी में कैसा काल है काल से संबंदित प्रशन होगा हर वो प्रशन जो आपका यूपी ट्रपल सी पूछ रहा है मैंने सब को साम्विल किया इसमें तो एक बार पूरी तरीके से इस सेरीज को आप फालू कर लीजिये सेलेक्षन हंडेट पर्शन्ट हो जाएगा हिन्दी की तुम्हेंबता रहा हुआ पूरी तरीके से A कह रहा है शामानी भूतकाल B कह रहा है अपोड भूतकाल C कहобыते हैं अब मैच जीत लिया होगा यहzę कंफम नहीं है थीक है? उसमें अनिष्यित्ता है तो जिनोंने विकलब क्या चूच किया है C वो एकदम बिल्कुल सही है क्योंकि यह सन्दिक्द भूत का उदारा है अगले प्रशन की और बढ़ते है अगला प्रशन बहुत अच्छा प्रशन है इन चारों में से आपको चूच करना है चारों में से कौन सा विकल्ब आपका सही है चलिए फड़ाक से जवाब बताईए जो लोग जानने है वह इसका आप तुरंत जो है इसका जवाब दें तो सत्तर प्रशन का सही जवाब जिनोंने चूच किया है कौन सा विकल्ब डी ये हेत हेत मदभूत है हेत हेत मदभूत में यानि भूत काल की ऐसी क्रिया हो जो एक दूसरे पर आश्रित हो ठीक है वहाँ हेत हेत मदभूत होता है भूत काल की ऐसी क्रिया जो एक दूसरे पर आ अगले प्रशन की और बढ़ते हैं, अगला प्रशन आपकी स्क्रीन के सामने है, इसको मैं छोटा कर रहा हूँ, प्रशन कह रहा है कि जिस वाक्य में करता की प्रधानता हो, ठीक है, अर्थात करता किसके अनुसार चले, लिंग वचन के अनुसार, क्रिया के लिंग वचन यों पूरुस के अनुसार हो उसे कौन सा वाची कहते हैं ठीक है इस में फिर से आप सुनिए प्रशन जिस वाखी में करता की प्रधानता हो यानि करता लिंग वचन के अनुसार हो ठीक है लिंग वचन योम पूरुस के अनुसार हो उसे कौन सा वाची कहते हैं चले कमेंट करके बत व SN-CKैने इसमें करता के प्रधानदा होती है do 32 नंबर प्रशनार्पक्य स्क्रीन के सामने है जब कोई करता एक क्रिया समाप्त कर उसी चार दूसरी क्रिया प्राध्म कर देे तो पहली क्रिया क्या क्या कहलाएगी या आप पहली क्रिया को क्या कहते है विकल्ब A कहरा है शहाय क्रिया B कहरा है अकर्मक्रिया C कहरा है पूर्वकालिक्रिया D कहरा है सकर्मक्रिया इन चारों में से बताइए वाई इन चारों में से आपका जबाब क्या सही होगा जब कोई करता एक क्रिया समाप्त कर उसी छण दूसरी क्रिया आरम कर दिया तो पहली जो क्रिया होती है वो पूर्वकाली क्रिया कहलाती है अगले प्रशन की ओर बरते हैं अगला प्रशन 73 नमबर आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है 73 नंबर प्रश्ण ये कह रहा है कि सार लेखन के संबंद में सत्थ नहीं है कौन सा कथन इसमें सत्थ नहीं है विकल्ब इसके इस प्रकार दिये हैं A कह रहा है शाब्दिक दिश्टी से यहाँ मूल रचना के संबूर होता है B कह रहा है सार की भाषा में तथा भावावी वन्जना में असपस्ट होनी चाहिए C कह रहा है यहाँ एक रचना की पुना सरजना है D कह रहा है उपिक सही चारू तो 73 का जबाब आप बता है सारलेखन से संब्दित यह प्रशन है तो जिन्होंने इसका विकल्प कौन सा चुना है A चुना है वो एकदम सही है क्योंकि विकल्प A इसका गलत है यह सत्य नहीं है क्योंकि साब्दिक दिश्टी से अगर देखा जाए तो सारलेखन मूल लचिना का एक तिहाई होता है ठीक है यह प्रशन पिछले उसमें आ चुका है इसलिए मैंने इसको दिया है आपसे ठीक है वो प्रशन दूसरा था इसलिए मैंने इस पर एक प्रशन यह बना दिया अगला प्रॉशन प्रायवाची से सम्मंदित है, लेकिन ये थोड़ा टफीस ले पड़ जाएगा, कि ये इसमें आपका के देदिया है, एक ही सब्द के कई प्रायवाची के गुरूब बनाया है, कहरा है सरस्वती के लिए सही प्रायवाची सब्दों की पन्क दिचुनिएं विकल पे देखे, सारदा मीरा आधी, भी कहरा है सारदा गीरा आध्या, सी कहरा है सारदा सीता आधी, डी कहरा है सारदा गीरा आधी, इन चारों में से चुनू, चलो कमेंट करके बदाओ फटाफट, चोहतर नमबर प्रशन जिन्हों ने विकल कौन सा चुना, डी, वो फ्रूप को चुनिये ठीक है अब इसमें डेख लेते हैं पहला जो आपका विकल्ब दिया है ठीक है ए विकल्ब जो आपका देर रखा है यह यह पहली जूँड निकास भी कह रहा है दल जूँड निकास C कह रहा है दल जुन्ड निका है D कह रहा है डल जुन्ड निका है इन चारों में से चूज करिए तो 75 का जवाब जिनों ने दिया है विकल भी वो एकदम सही है 16 नमबर प्रशन पर बढ़ता हूं निपाथ से संबंदित है ये व्याकरणिक कोटिया है ठीक है व्याकरणिक कोटियों से संबंदित मैं बता रहा हूँ बार बार कम से कम आप यह मानी 8 से 10 प्रशन होंगे तो वहीं उसे फिर से एक बार फिर से प्रशन आपके सामने में लेकर आया हूं मैं यह भी जानता हूँ मैं भी कैसा निपाथ है ठीक है निपात के बारे में पहला कहा रहा है इसल कहा रहा है नेशिधात्मक 37 नमबर प्रश्ण ब्रेती सें पच्छ से है ब्याकणनी कोटिया फिर सें एक बार सामने है आप दिन भरा प्यास करता था तब ही मैं जीत गया अब इसमें आपको चूच करना है पच्छ कौन सा है क्रिया का कौन सा पच्छ है पहला कह रहा है नितता देवतक B कह रहा है भ्यास देवतक C कह रहा है सापतती देवतक और D कह रहा है प्रगत देवतक इन चारों में से चूच करना है कौन सा जवाब सही है तो 77 का जवाब बताईए कमेट करिए फटा फट B वाला विकल्ब जो आपका है भ्यास देखता कि ये एकदम सही है तो जिन्होंने B विकल्ब चुना है वो एकदम सही है 78 नमबर प्रशन इसक्रीन के सामने है इसमें बृति से आ गया ब्याकरणी कोटिया मैं बार-बार कह रहा हूँ आ तो ब्याकरणी कोटिया फिर से एक बार आपके सामने दिख गई इसलिए मैंने सब कुछ कंप्लीट किया है ये question अगर आप लगातार मेरे साथ ये series देख लेते हैं 800 कौन सा सही होगा, जिनोंने D सही है, चूच किया है, वो बिलकूल सही, वा किलने गया होगा, इसमें कहीं ना कहीं, संदे है, इसलिए ये करिया का कैसा, जो है बृति है, कैसे बृति है, संदे हार्थ बृति के अंतर गताहिए, राजा सेवक को कमल देता है वाकि में कारक कौन सा है चलिए बिकल्प इनके देख लेते हैं एक बार इनके बिकल्प इस प्रकार है पहला कहरा है कर्म कारक बी कहरा है संपरदान सी कहरा है करण डी कहरा है करता कारक तो मैंने पहले ही बताया जहां देने लेने की बात आए यह सब किसके अंतर गताती हैं तो 79 प्रशन का जबाब आपका हो जाएगा संप्रदान ठीक है अगला प्रशन है 80 नमबर प्रशन निमन में से तद्बो सब्द चुनिये चलिए बताइए बहुत बढ़िया प्रशन है तद्बो चुनना है तद्बो कौन सा होगा अगले प्रशन की ओर बढ़ते है 81 नमबर 81 नमबर सब्द से संबंदित फिर्शे सवाल आ गया चाय किस भासा का सब्द है ए कायरा है चीनी बी कायरा है जापानी सी कायरा है अंगरेजी डी कायरा है भारती इन चारों में से चूच करना है तो 81 का जबाब जो A दे रहे है वो बिलकुल सही है चाय चीनी सब्द है 82 नमबर प्रशन की ओर बढ़ते है वहाँ तत्सम सब्द बताईए जिसके साथ उप्षर्ग और पत्ते दोनों प्रियोग हुआ है इन चारों में से आपको चूच करना है कि जिन में दोनों चीजे आती है तो विकल्प इसमें कौन सा सही होगा भाई 82 नमबर चलिए बिलकुल सही जिनोंने डी विकल्प चुना है वो एकदम सही है क्योंकि इसमें अगर उप्षर्ग की बात करूँ निर्भैता में तो उप्षर्ग है इसमें निर ठीक है और अगर मैं प्रत्य की बात करूँ तो ता तो उप्षर्ग और प्रत्य निर और ता है अगला प्रशन 33 नमबर आपके सामने है अगरी परिच्छा देना कार्थ क्या है इन चारू में से आपको चूच करना है कि कौन सा विकल्प हमारा सही है तो 83 नमबर का विकल्प जिनोंने C चुना है या जो सोच रहे है वो एकदम सही है 84 नमबर प्रशन आपके सामने है एक योगोड सब्दा आपको चूच करना है पहला कह रहा है दसानन राजपुत्र विद्याले और चौथा विकल्प आपका कौन सा है प्रभाकर तो प्रभाकर बिल्कुल नहीं है इन तीन में से आपका विकल्प ए जो चुनने है वो बिल्कुल सही है दसानन एक रूड सब्द है क्योंकि इन दो इसको जब आप बनाओगे दस धनानन से तब बनेगा यानि दस सिर्वाला और इसका मलब क्या हो गया रामड इसलिए ये रूड सब्द हो गया 85 नमबर प्रशना आपके सामने है रूप की द्रिष्टी से क्रिया विशेशर का भेद नहीं है तो इससे पहले प्रियोग की द्रिष्टी से मैंने सवाल डाला था अब रूप की द्रिष्टी से डाल दिया तो दोने चीज़े आपको मालूम हो गई 85 नमबर का जबाब बताईए A कह रहा है मूल B कह रहा है योगिक C कह रहा स्थानिय D कह रहा साधारन इन में से कौन सा आपका ऐसा है जो क्रिया विशेशन का भेद नहीं है रूप की द्रिष्टी से तो 85 का जबाब जो D चुनने है वो बिल्कुल सही है बाकी ये जो तीन दिये हैं ये क्रिया विशेशन के रूप की द्रिष्टी के आधार पर भेद होते है 86 नमबर प्रश्ण कहे रहा है किस वाक्य में क्रिया भूत काल में नहीं है ठीक है काल से संब्धित प्रश्ण है वहाँ पढ़ रहा था उसने पढ़ाई की थी वहाँ पढ़ने वाला है उसने पढ़ाई कर ले थी इन चारों में से आपको चूच करना है कि कौन सा विकलब आपका सही है तो 86 नंबर का प्रश्णित जो C चुन रहे हैं वो एकदम सही है वो पढ़ने वाला है यह क्रिया आपकी भूतकाल नहीं भविश्यकाल में है अगले प्रश्णित की ओर बढ़ते हैं 87 नंबर प्रश्णित निमलिकित में से कौन सा अंतिधन उदय का सब्द का सही संद विछेद है चलो चूच करो A कह रहा है अंधन ते उदय B कह रहा है अंतु धन ते दय C कह रहा है अंत धन ओदय D कह रहा है अंत धन उदय इन चारों में से बताओ कौन सा सही है फटाक से कमेंट कर ये 87 नंबर का कमेंट जो कर रहे है डी वो बिल्कुल सही है क्या कि अंतिधन विछेद ये अंतिधन उदय होता है अगले प्रशन की और बढ़ते है प्रशन संख्या 87 88 आपकी स्क्रीन पर है निमलिखित में से कौन सा ऐसा सब्द है ठीक है जो इस्ट सब् आर्थक सब्द नहीं है ठीक है एक कर रहा है कमल बी कर रहा है धे सी कर रहा है समीपी डी कर रहा है परमात्मा चलो इन चालो में से चूचकरो फटाक से बताओ तो 88 का जवाब इस्ट का आर्फ आप सारे लोग जानते है ध्याय होता समीपी होता परमात्मा कमल नहीं होता है तो इसका A जो है, सही हो जाएगा, 89 सब्द करा रहा है, इंद्रियों पर किया जाने वाला बस, बहुत बढ़ी है प्रश्ण है, इसको तेजी से पढ़े तो पक्का 100% गलत करके आओगे, इंद्रियों पर किया जाने वाला बस के लिए समचित सब्द क्या होगा, पहला करा जि इंद्रियों बिग्रे करा लाता है, ये चीज़ ध्यान लिए, रखिए, अगला है चोर की दाड़ी में तिनका, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा, बिगल्पी इसके इस प्रकार है, चोर का स्वेम डड़ना, चोर की पहचान होना, दाड़ी गंदी होना, ठीक है, हर चोर की दाड़ी होना, चोर का स्वेम डड़ना है, चोर की दाड़ी में तिनका जो है, इसका सही रहत है, अगला प्रशन मैंने सब्द से फिर से रखा है, मुकद्मा किस भासा का सब्द है, चलिए बताइए, तुर्की है, कि अर्भी है, कि फार्सी है, कि पुर्तगाली है, इन चुच करना है, तो 91 का जवाब क्या होगा, मुकदमा कैसा प्रश्ण है, जो लोग चूच करें विकलबी वो एकदम सही है, क्या के मुकदमा अरभी सब्द है, 92 काहरा है, निम्न में से कौन ततसम है आपका, A कह रहा है सूरज, B कह रहा है सामन, C कह रहा है रुक्ष और D कह रहा है भिक्षू इन चारों में से चूच करू तत्सम संस्क्रित वाले तो ये खी दिखाई दे रहा है रुक्ष यहीं आपका जबाब सही हो गया इन चारों में से चूच करना है तो तिरान नवे का उत्तर जो C दे रहा है कुरण नारायन वो एकडम सही है और ये जो है आत्म जई जो है इनकी कुरण नारायन की एक खंड़काब भी है और ये 1965 में प्रकासित हुआ था 1965 में आगे बढ़ते हैं 94 नंबर प्रेशन पदमावत के लेखा कौन है या तुरंत आया होगा आपको आप्सन देख लेते हैं जैसी मंजन आलम उस्मान इन चारों में से जोचको कौन है पदमावत का लेख मलिक मुहमद जैसी ठीक है ये नंबर आप्सन सही है चलो 95 रामलला नेशु की रचना किसने की ये रैदास तुलसीदास घनानन एक विकल्ब दे रह रतनाकर चलो बताओ रामलला नेशु की रचना किसने की ये पूछा गया भी पिछली परिश्चम आया था यूप्टिपलसी में 95 का जवाब को या होगा ये गोल सामी तुलसीदास की करेती है ठीक है तो बी विकल्ब सही हो गया 96 नंबर परिश्चम आपके सामने कमजोर में कौन सा उपसर्ग है बताओ अंग्रेजी का है उर्दू का है हिंदी का है या संस्कृत का चलो फटाक से बोलो चारू में से चारू में से कौन सा विकल्ब सही होगा कम जोर गया है उर्दू उपसर्ग है कम का आरत होता ठोड़ा यह एक उर्दू उपसर्ग है ठीक है कम जोर, कमबक्त, कमबक्ल बोलते नहीं है तो यह उसी का है चले 97 नमबर प्रश्ण पर हम आते हैं अनुज सब्द का इस्त्री वाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्य का प्रियोग करेंगे चलो बताओ A कह रहा है आपका 1 B कह रहा है A C कह रहा है E B कह रहा है बड़ी चलो बताओ इनमें से 97 इसमें अगर अनुज सब्द लिखा है अनुज सब्द में आप बड़ा जोड़ दो ठीक है या A की मत्रा लगा दो अनुजा बन जाएगा और अनुजा का आरत क्या होता है छोटी बहन को बोलते है तो B विकल्प आपका सही हो गया 98 नंबर प्रश्ण किस सब्द में उपसर्ग नहीं है चलो बताओ अपवाग भाव ओड़ना पराजे चारो में से चूच करो फटक से और फट से कमेंट करो उत्तर नंबर सी होगा ओड़ने हमें कोई भी ऐसा उपसर्ग आपको देखने को नहीं मिलेगा 99 नंबर प्रश्ण कह04 एक प्रट्य लगने से बने है मलब चारों के चारुम लगा इनमें से कौन सा प्द गलत है चलो बताओ वई इनमें से कौन किस में जो है एक प्रट्य नहीं लगाए गया देविग में कि सामाजिग में कि पाग्षिक में कि भौमिक में चार में से एक आपको चूच करना है तो चार में से एक कौन सा होगा 99 का जबाब जो दे रहे हैं कौन सा विकल C वो एकदम सही है क्योंकि पाठशिक्ट में एक प्रत्ते नहीं लगा हुआ है बिल्कुल सही है चलिए 100 नंबर प्रश्ण अंतिम प्रश्णी स्रेंखला का आपकी स्क्रीन के सामने है कौन सा उप्षर्ग आचार सब्द से पूर्ब लगने पर उसका आर्थ जुल्म हो जाता है चलो बताओ बताओ फड़ाक से बताओ दूर होगा नूर होगा अति होगा अन होगा बहुत अच्छा प्रश्ण है अंतिम प्रश्ण है अति क्योंकि अति धन आचार आप करोगे तो बन जाता है क्या अत्याचार बन जाता है और अत्याचार क्या है अत्याचार का आर्थ होता है जोल्म ठीक है तो सब प्रश्णों की ये संखला आपकी पूरी हो चुकी है कल एक नए सीरीज के साथ हम फिर से में रहेंगे मैं फिर से एक बार क्या रहा हूँ कि जो लोग अभी तक हमारे इस चैनल से नहीं जुड़े हैं वो एक बार जरूर जुड़ जाएं टेलिग्राम चैनल पर आपको PDF दी जाएगी वहाँ आप चैनल जरूर सस्क्राइब करें बाकी Facebook ग्रूप पर आनी information होती है Facebook ग्रूप आप जरूर जरूर जोइन करिए दूसरी बात सबसे ज़्यादा important ये जो सीरीज सब को चल लए है इसके साथ ही साथ अगर आप practice कर लेते हैं आपनी 245-6007 ये चल लए है इसको जो है आप इस पर call करके या आप WhatsApp करके पूछ सकते हैं साथ ही साथ हाई code के लिए ARO की भी टेसरीज हमारी टीम के द्वारा चलाई जा रही है उस टेसरीज को भी आप जोईन करने के लिए इसी नमबर पर बात कर सकते हैं मटेरियल और अनि सब कुछ उस टेसरीज में भी प्रोवाइड किया जा रहा है तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में तब तक के लिए धन्यवाद चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें फिर मिलते हैं